हे एवरिवन आज मैं इंस्टेंट मालपुआ की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ मालपुआ कई तरह से बनाए जाती है इसे सूजी आटे या मैदे से बनाए जाता है जो की योपी बिहार, बेंगौल, उडिसा, महाराश्ट्रे, राजस्थान, कई जगों में फेस्टिवल्स के टाइम पर बनाए जाता है स्पेशली कोली में तो ये जरूर बनता है हर घर में तो चलिए मैं आज आपको बताती हूँ इंस्टिंट मालपुआ बनाते कैसे हैं तो सबसे पहले मालपुआ का बैटर रेडी कर लेते हैं तो इसके लिए एक बोल या किसी बरतन में डालेंगे एक कप मैदा आधा कप मिल्क पाउडर दो टेबल स्पोन सोजी आधा टी स्पून सौफ का पाउडर आधा टी स्पून हरी लाइची का पाउडर और थोड़े कटे वे काजू और किश्मिश आप इसमें अपनी पसंद की ड्राइफ रूट्स भी डाल सकते हैं इन सबको किसी विस्कर या चम्मत से ही सूखा ही मिला लेंगे पहले अब इसमें थोड़ा थोड़ा करकी डालेंगे एक कप दूद और विस्कर से इसे अच्छे से विस्क कर लेंगे तो इस तरह से तीन से चार बार मैंने थोड़ा थोड़ा दूद आड़ करके इसका घोल इस तरह से रेडी कर लिया है ये अभी भी थोड़ी गाड़ी लग रही है तो इसमें डाल लेते थोड़ा और दूद इसकी कंसिस्टेंसी ना बहुत गाड़ी और ना बहुत पतली करनी है हमें तो टोटल मैंने यहाँ पे एक और एक चौथाई कप दूद लिया है बैटर रेडी करने के लिए मैंने इसमें सूजी भी आड़ किया है जो थोड़ा दूद जादा सुक करती है फूले के लिए इसलिए एक चौथाई कप एक्स्टा दूद मैंने इसमें डाला है इसे हमें 4-5 मिनट के लिए फेट लेना है अच्छ से बैटर हमारा रेडी है अब इसे 20-30 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए साइड रख लेते हैं अब चलिए बना लेते हैं मालकवा के लिए चाश्टी तो इसके लिए एक बरतन ले ले मैंने यहां कड़ाई ली है अब गैस ओन कर लेंगे और फ्रेम को लो पर रखेंगे अब इसमें डालेंगे एक कप चीनी और साथ में डालेंगे आधा कप पानी चीनी और पानी को मिला ले अच्छ से इसे लो फ्लेम पर ही पका लेना है हमें करीब 6-7 मिनट के लिए थोड़े देर में आप देख सकते हैं चीनी पानी के साथ अच्छ से घुल चुकी है अब इसमें डालेंगे दो हरी इलाईची जिसे मैंने बीच से तोड़ लिया है फिर डालेंगे 10-12 केसर के धागे केसर यहाँ पर डालना बिलकुल ऑप्शनल है पर अगर आप केसर डालेंगे तो चाश्टी में अच्छ सा हलका केसरी रंग आएगा और केसर का फ्लेवर भी मालपूय में आएगा 6-7 मिनट हो गये हैं और चाश्टी हमारी रेडी है इसे जादा हमें नहीं पकाना है नहीं तो चाश्टी गाड़ी हो जाएगी चाश्टी की कंसिस्टेंसी हलकी पतली ही चाहिए हमें चाश्टी को ढखकर साइड रख ले इसे ढखकर रखे ताकि चाशनी क्रिस्टिलाइज ना हो अब चलिए मालपुआ फ्राइ कर लेते हैं तो इसके लिए एक पैन मैंने यहाँ पे ले लिया है इसमें डालेंगे एक कब घी और घी को मीडियम फ्रेम पर गर्म कर लेंगे आप मालपुआ घी में ही फ्राइ करें इससे इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है पर आप रिफाइन तेल का भी यूज़ कर सकते हैं इसे तलने के लिए घी कर्म हो गई है तो थोड़ा मालपुआ का बैटर इसमें गिरा कर देख लेते हैं ये देखिए ये फूल कर उपर आ गई है इसका मतलब है कि मालपुआ तलने के लिए बिलकुल रेडी है अब थोड़ा थोड़ा मालपुआ का बैटर घी में डाल लेते हैं कुछ इस तरह से धीरे धीरे से एक जगा पर बैटर घी में डालेंगे ये खुद ही फैल जाएंगी और गोल शेप लेंगी इसे फैलानी की ज़रूरत आपको बिलकुल भी नहीं है हाँ पर चाहे तो थोड़ा सा इसे शेप दे सकते हैं आप एक बार में मैं यहाँ पर तीन मालपुआ बना रहे हूँ तो बरतन ऐसा ले जो थोड़ा चौड़ा हो और जिसका बॉटम भी थोड़ा फ्लाट हो फ्लेन को लोपर ही रखकर दोनों साइट से इसे हमें गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है एक साइट से देड़ से दो मिनट और फिर इसे पलट कर दूसरी साइट से भी देड़ से दो मिनट के लिए से तल लेना है हमें ये दोनों साइट से अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो इसी तरह से सारे बैटल का मालपुवा हमें बना लेना है सारा मालपुव बनकर तयार है तो अब इसे चाश्टी में डाल लेते हैं ध्यान रहे कि चाश्टी बहुत ठंडी या बहुत गर्म नहीं होनी चाहिए हलकी गर्म चाश्टी में हमें मालपुव को करीब एक से दो गंटे के लिए डिप करके छोड़ देना है और ये लीजे टेस्टी मालपुव बनकर तयार है इसे आप रबडी के साथ सर्फ करें या ऐसे भी ये बहुत अच्छी लगती है खाने में तो इस होली ट्राइ करें ये इंस्टिंट मालपुव की रेसिपी को रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेर जरूर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल फूड़ अबीच को हापी होली टू आल थाइंक यू टेक केर